जय हिंद दोस्तों, बात करूंगा आज OROP 1 की, बात करूंगा OROP 2 की और बात करूंगा फाइनली OROP 3 की। यानी तीनों टेबल को हम कंपैरिजन करेंगे कि आखिर हमारे साथ क्या छल हुआ है, कहां किसको फायदा होना चाहिए था, हुआ है नहीं हुआ है। आखिर सरकार ये लाइव डाटा लेती है तो लेती कहां से, ऐसी चीज है ऐसी, ताकि आपको ये पता चलेगा किसको कितना फायदा हुआ है, किस रैंक को OROP 3 में किस कितना कितना फायदा हुआ है, और वो आपको Arrear जो कि सितंबर की pension के साथ 53% डीए के साथ लग के आएगा वो अमाउंट कितना होगा। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाए तो माफ करना, नहीं अदरवाइज मेरा 5 से 7 मिनट से ज्यादा वीडियो बनाने का कोई इरादा नहीं होता है। और जितनी भी चीज है मैं आपको बोर्ड पे आसानी से समझाऊंगा। आपके पास सर्कुलर ट्रिपल फाइव, ट्रिपल सिक्स और OROP 3 सारी चीजों से जो जानकारी लेकर हमें ये समझने की कोशिश करना होगा, क्योंकि आगे इन्हीं, इसी के बेस्ड के आगे हम कुछ एनोमली इसमें निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आइए बोर्ड पे चलते हैं। सीधा सीधा जैसे आप देख सकते हो कि रैंक हमने सिपाही से कैप्टन तक लिखा है, सर्विस लिखी है। OROP 1 में यानी 1 जुलाई 2014 को आपको कितनी हुई थी और उसी को 2.57 से 1 जनवरी 2016 को आप कितना एंटाइटल्ड हुए, यानी ये एक ही फिगर है दोनों को, OROP 1 के फिगर है। OROP 2 जो 1 जुलाई 2019 का 2022 में घोषणा हुई थी, ये लाल रंग से उसके कितने फिगर हैं। फिर OROP 3 में आपके अभी कितने क्या फिगर बन रहा है, कितना बड़ा है, कितना बड़ा है वो अमाउंट कितना है और Arrear कितना बनेगा, यानी 3 महीने का Arrear और 53% डीए लगा के कितना बनेगा। यानी बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल छोटे शब्दों में और आसानी से समझने के लिए। यदि इसके ऊपर नीचे है तो वो भी अपनी वर्कआउट कर सकते हैं। टेबल सबके पास लगभग पहुंच चुकी है दोस्तों, नहीं पहुंची है WhatsApp मैसेज करना प्लीज। अब मैं सिपाही की बात करूं, 17 साल सिपाही और 19 साल सिपाही की बात करूंगा। सबसे पहले जैसे कि OROP 1 में 6665 था, 19 वालों की 6783 था। अब उसको 2.57 से 17129 और 17433 लाया, लेकिन उन्होंने OROP 2 में सेम कर दिया फिगर, लेकिन ये फिगर OROP 1 से लगाकर अलग-अलग था, लेकिन फिगर सेम किया। अभी OROP 3 में क्या किया, 18,807 को 20,463 और 18,807 को 21,425 जिसको 19 साल कर दिया। अब इसकी बढ़ोतरी होती है 1656 और एक की होती है 2618, यानी 19 साल वाले की 2618। Arrear इनका बनता है 7601 और 12016। Arrear का मतलब 3 जुलाई अगस्त सितंबर डिफरेंस इंटू 3 और 53% उसका डीए, ये आपका बनता है Arrear. इसी तरह नायक 17 साल और 22 साल दोनों का एक ही था, 7170 और 18,427 रखा था। अब OROP 2 में 20,107 तो OROP 3 में 21,488। 21,244 एक नायक है 22 साल वाला और उसकी 23,569 हो गई है, ध्यान से सुनना।
नायक का 22 साल वाले की तेईस हजार पच्चीस बढ़ी है, सॉरी दो हजार तीन सौ पच्चीस बढ़ी है, और जो नायक 17 साल टीएस करके आए उनकी तेरह सौ इक्यासी यानी एक हजार तीन सौ इक्यासी बढ़ी है। यदि एक हजार तीन सौ इक्यासी बढ़ी है तो आपको डीए एरियर मिलेगा छह हजार तीन सौ अड़तीस और नायक साहब को डीए एरियर मिलेगा दस हजार छह सौ इकहत्तर, जिनका इक्कीस हजार दो सौ चवालीस से बढ़कर के तेईस हजार पांच सौ उनहत्तर OROP3 में हो गई है। आप इसके हकदार हैं। बात करते हैं हवलदार की, 24 साल सर्विस है, 7,808 OROP1 में थी और वो कन्वर्ट होती है बीस हजार सड़सठ में, और OROP2 में बाईस हजार दो सौ सत्तावन और चौबीस हजार सात सौ तिरसठ आपको OROP3 में मिलती है। तो 2506 यानी 2506, ये 2506 सबसे बड़ा फिगर है जो आप देख सकते हो शायद इसमें, बाकी मैं लेफ्टिनेंट कैप्टन की बात नहीं कर रहा, ये फिगर है और ये एरियर में कन्वर्ट करते हैं तो 11,502 आपका एरियर बनेगा। हाँ जी दोस्तों, एरियर आपकी कैलकुलेशन 1 जुलाई 2024 से ही होगी। अब ऑनरी नायब सूबेदार का 8,425 OROP1 में था, कन्वर्ट होता है 2.57 से तो 21,652 पहुंचता है। OROP2 में ये 23,750 फिगर है और बाकी ये जाता है पच्चीस हजार सात सौ अड़तीस, पच्चीस हजार सात सौ अड़तीस पे जाता है ये फिगर, और 1988 और एरियर बनता है 9,125। तो दोस्तों ये इनको भी अच्छा खा, खासा फायदा हुआ है बिल्कुल। अभी बनते हैं बिल्कुल नायब सूबेदार 10,405 पहले था, कन्वर्ट किया तो 26,741 बना। 28 साल वाले का 10,742 तो 27,607 ये आप ले रहे हैं 2014 से। अब 2019 पे से किस्मत फूटती है तो 24,825 ये माइनस हो जाता है और यह 27,607 से 26,075 ये माइनस हो जाता है। यानी ये निराशा रही, आपने माइनस फिगर थे, आपने नायब सूबेदार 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 में। अब ये कितना बढ़ता है, 26,900 होता है, 24,825 से छब्बीस हजार नौ, यानी बीस हजार पचहत्तर बढ़ोतरी होती है। अब बीस हजार पचहत्तर बढ़ोतरी हो रही है किसकी, यानी जो 2019 के बाद लगभग आ रहे हैं उनकी। अब जो पुराने लोग हैं जो 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 के ऑलरेडी 26,771 ले रहे हैं, अब उनको कितना फायदा हो रहा है आप समझ सकते हो। इनको फायदा हो रहा है 2075 का और पुराने वालों को फायदा हो रहा है आप समझते हो मुश्किल से डेढ़ सौ रुपए का, डेढ़ सौ रुपए का पुराने वालों को फायदा हो रहा है। अब यहां वन रैंक वन पेंशन की जो परिभाषा है कि same rank same length of service, वो फेल हो जाती है।
मान रहे हो ना मेरी बात को? अब ये ज्यादा फायदा किसको, बात आपको मैंने पीछे बता दिया है। अब ये सत्ताईस हजार छह सौ सात था, ये माइनस में जाता है OROP2 में। अब ये सत्ताईस हजार नौ सौ पचास, आप समझ सकते हो कि लगभग साढ़े तीन सौ रुपए का इनको फायदा होता है। और जो बीच OROP2 वाले लोग हैं उनको अठारह सौ पचहत्तर फायदा होता है। जिसको बीस हजार पचहत्तर का फायदा होता है उसको नौ हजार पांच सौ पच्चीस का Arrear मिलेगा और अठारह सौ पचहत्तर वाले को आठ हजार छह सौ छह का Arrear मिलेगा। ये बिल्कुल सत्य फिगर है, इसमें कोई प्रिडिक्शन नहीं है, ये दूध का दूध पानी का पानी है। सूबेदार साहब की बात करते हैं, जिन बेचारों की बारह हजार दो सौ अड़सठ थी, इकतीस हजार पांच सौ उनतीस हो गई और OROP2 में उनकी बाट लग गई, माइनस में चले गए उनतीस हजार सात सौ, और ये बत्तीस हजार छह सौ तेरह को माइनस में चले जाते हैं इकतीस हजार। ये शेयर मार्केट की तरह हो रही है आपकी OROP। अब क्या सुधार हुआ है, तीस हजार एक सौ पिचहत्तर। अब पुराने वालों की इकतीस पांच सौ उनतीस है तो तीस हजार एक सौ पिचहत्तर है तो बढ़ोतरी नहीं होगी। बत्तीस हजार छह सौ तेरह है तो इकतीस हजार पांच सौ तो बढ़ोतरी नहीं होगी। बढ़ोतरी चार सौ पच्चीस और पांच सौ की हो रही है जो अभी रिसेंटली रिटायर्ड होके आए हैं जो सूबेदार साहब। अब पुराने वाले यानी 2016 से पिछले 2000 से लगाकर 2016 तक के जितने सूबेदार हैं वो आराम से बैठे, उनको कोई फायदा न तो OROP2 में हुआ ना ही OROP3 में हुआ। जो लोग रिसेंटली रिटायर्ड हुए हैं जिनका सत्ताईस हजार अट्ठाईस से आ रहा है, लगभग ये लोग वो हैं जो 2021, 22, 23 में आ रहे हैं, उनको फायदा हो रहा है। उनको फायदा कितना होगा मैं बता रहा हूं, उनको फायदा दो से ढाई हजार होगा। क्योंकि मेरा भाई है, मेरा भाई है उसको 28 साल सर्विस करके आया सूबेदार से, उसकी सत्ताईस हजार पांच सौ है। अब वो अट्ठाईस हजार सूबेदार की सत्ताईस हजार पांच सौ तो उसको तीस हजार एक सौ पचहत्तर पे पहुंच गया, तो रिटायर है वो 2022 का। अब 2022 के बहुत सारे सूबेदार रहे हैं, सीएमपी के साहब लोग हैं, वो सत्ताईस हजार पांच सौ, अट्ठाईस हजार के पांच सौ, तो उनकी रिवीजन होगी तो उनको भी प्लस दो हजार, प्लस टू के का फायदा होगा। लेकिन अंतर है, एक लॉट को दो हजार फायदा, एक लॉट को नुकसान, यानी फिर वन रैंक वन pension की परिभाषा खराब हो रही है। अब मैं बात करता हूं सूबेदार मेजर की, 30 साल का आंकड़ा तेरह हजार पैंतालीस और तैंतीस हजार पांच सौ छब्बीस, तो ये OROP2 में थी चौंतीस हजार एक सौ पच्चीस, अब चौंतीस हजार दो सौ पच्चीस, यानी सौ रुपए बढ़े। ये वहीं घूम रहा है आसपास, यानी इनके ऊपर किसी की नजर है ही नहीं, सौ रुपए बढ़े हैं। लेकिन जो अभी आ रहे हैं उनका भी दो हजार रुपए बढ़ा है और उनको भी Arrear लगभग लगभग मैं आपकी बात कर रहा हूं तो दस हजार के आसपास उनको भी Arrear मिलेगा। ये सारी चीज फैक्ट है, फैक्ट है, फैक्ट है। अब मैं बताता हूं सबसे बड़ी चीज है लेफ्टिनेंट साहब की। अब जेड़ा बंदा लेफ्टिनेंट आया है, अब लेफ्टिनेंट दो प्रकार के आते हैं, एक सूबेदार लेफ्टिनेंट और सूबेदार मेजर लेफ्टिनेंट। और एक 28 साल वाला लेफ्टिनेंट, एक 30 साल वाला लेफ्टिनेंट। अब 28 साल वाला लेफ्टिनेंट जो आया है उसकी चालीस हजार सात सौ पचास है। कितनी? चालीस हजार सात सौ पचास।
और जो 30 साल में लेफ्टिनेंट बन के आया उसकी इकतालीस हजार दो सौ के आसपास पड़ रही है, बयालीस हजार पचास, सॉरी उसकी पड़ रही है बयालीस हजार पचास जो 30 साल से ऊपर आ रहा है। अब 30 साल से ऊपर कौन जाएगा? वो सूबेदार मेजर होगा, सूबेदार तो हो नहीं सकता। यानी यहां उन्होंने सूबेदार ऑनरी लेफ्टिनेंट और सूबेदार ऑनरी कैप्टन को लेंथ ऑफ सर्विस के सर्विस के हिसाब से ऊपर नीचे किया, यहां दिमाग लाया, यहां कोई फॉर्मूला काम नहीं कर रहा। मैं क्यों कह रहा हूं, यदि आप 32 साल में लेफ्टिनेंट आते हो, अब 32 साल में आप लेफ्टिनेंट आ रहे हैं तो सीधा सीधा आपकी बयालीस हजार छह सौ पच्चीस है। अब सूबेदार तो 32 साल में लेफ्टिनेंट आ नहीं सकता क्योंकि उसकी सर्विस ही 30 साल है। अब सूबेदार मेजर ही आएगा या आपको Airforce और Navy के लोग आएंगे, उनको भी ध्यान में रखा गया है। यदि आप लेफ्ट सूबेदार मेजर हैं और आपने लगभग लगभग लेफ्टिनेंट बनते हो और आपकी सर्विस 33 साल है तो छियालीस हजार तीन सौ पर आप पहुंच जाते हो, छियालीस हजार तीन सौ पर पहुंचा। तो यही फिगर आपके लिए कैप्टन के लिए उन्होंने बना दिया है। यदि आप सूबेदार में 28 साल के अंदर कैप्टन आते हो तो बयालीस हजार पांच सौ है, लेफ्टिनेंट चालीस हजार सात सौ पचास और कैप्टन बयालीस हजार पांच सौ है दोस्तों। और इसी तरीके के ये जो फिगर है, लेकिन अब ये फिगर पुराने और नए के ये जो फिगर है ना वो OROP2 के, अब मैं इसमें बड़ी चीज है, यानी 1 जनवरी 2016 के पीछे वालों का इकतालीस हजार तीन सौ इक्यावन और तैतालीस हजार सात सौ सोलह। फिर 1 जनवरी 2016 से लेफ्टिनेंट पैंतीस हजार आठ सौ पे पहुंच गया था और कैप्टन अड़तीस हजार चार सौ तीन सौ पचास पे पहुंचा, क्योंकि उनका कम कर दिया। अब उन लोगों का सुधार हो गया जो 30 जून 2019 से पहले आए थे, उनको पैंतीस हजार आठ सौ से यानी इकतालीस हजार दो सौ और तैतालीस हजार छह सौ पिछहत्तर पहुंच गया था। अब फिर 2019 1 अगस्त के बाद जितने लेफ्टिनेंट और कैप्टन रिटायर्ड आए वो पैंतीस हजार आठ सौ और अड़तीस हजार चार सौ पांच सौ के आसपास ले रहे हैं। उनको जो अभी बढ़ी है वो बयालीस हजार छह सौ पच्चीस और छियालीस हजार तीन सौ, यानी सीधा सीधा उनको सोलह हजार पर मंथ फायदा हो रहा है, सोलह हजार पर मंथ, और उनका Arrear 3 महीने का करीब 48 से पचास हजार जाएगा। यानी साथ से कि आप समझ सकते हो कि कहां ये बिल्कुल फैक्ट है, तीनों टेबल से लिया गया है। तो दोस्तों आगे अब मैं आपके सामने जो टेबल दोपहर में कल जो आज मिलेगी वो आपको पूरा डेलिबरेट के कौन सी टेबल कहां पर है और किसका नीचे से कितना फिगर उछाल मारा। धन्यवाद।